सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल online job work को, यहाँ सब्सक्राइब के निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर भी टच कर दीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो आपके पास पहुंचती रहे और ये बिल्कुल फ्री होता है दोस्तों।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से अपने Jio की स्पीड को बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। दोस्तों सभी लोग आजकल Jio यूज़ करते हैं और सभी को Jio की स्पीड बहुत ही कम होती जा रही है, तो इस वजह से परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। तो इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप किस तरीके से अपने Jio की जो स्पीड है उसको कई गुना बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए ताकि आपको अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो दो तरीके मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पहला तरीका है कि हम कॉल के थ्रू, मतलब कॉल करके अपने Jio की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। तो उसका नंबर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, आपको अपने फ़ोन में डायल करना है 1800 3000, उसके बाद 0123। ठीक है दोस्तों, 1800 3000 0123। तो इसको आप डायल कर दीजिएगा अपने Jio की सिम से। जैसे आप इसको Jio की सिम से डायल कर देंगे तो ये कॉल हो जाएगी कस्टमर पर और कट होने के बाद अपने आप आपके फ़ोन पर ऑटो कॉल वापस आएगी। जैसे ही ऑटो कॉल वापस आएगी आप उस कॉल को रिसीव कर लीजिएगा और आपके फ़ोन की जो स्पीड होगी वो पहले के मुकाबले Jio की स्पीड थोड़ी बढ़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये पहला तरीका कि आप इस नंबर पर डायल कर सकते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, चाहे आप इसे लिख कर रख लीजिए। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। दूसरे तरीके में आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। जैसे आप सेटिंग्स में जाएंगे तो आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, आप जाइए मोर नेटवर्क्स के ऊपर। जैसे आप मोर नेटवर्क्स पे जाएंगे उसमें आप मोबाइल नेटवर्क्स पे क्लिक कीजिए। मोबाइल नेटवर्क पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ये पहले तो डाटा रोमिंग जो है इसे ऑन करके रखना है। जी हाँ, इसके फ़ायदे हैं कि आप कभी बाहर भी होंगे तब भी आपका नेट चलता रहेगा। तो डाटा रोमिंग को आप ऑन करके रखिएगा। और दूसरा पॉइंट जो एक्सिस पॉइंट नेम है इसे आप क्लिक कीजिए। एक्सिस पॉइंट नेम पर क्लिक करेंगे तो आपको Jio 4G पर यहाँ क्लिक होकर रखा होगा, आपको ये सर्च करना है। जैसे आप टच करेंगे इसकी सेटिंग्स खुल जाएंगी। इस सेटिंग्स में अब हमें 2-3 चीज़ें चेंज करनी है, अगर आपने नहीं की हुई तो आपको ये पहले ऑप्शन दिख रहा होगा APN protocol, ये ध्यान से आप देख लीजिएगा APN protocol, इस पर आप क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर हमें सेट करके रखना है ये EPV4/IPv6 के ऊपर टच करके इसको सेट कर देना है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आप इस पर सेट कर दीजिए। दूसरा ऑप्शन APN roaming protocol इसके नीचे ही है, इसे भी आप टच कीजिए और इस पर भी आपको EPV4/IPV6 के ऊपर टच कर देना है। तो अगर आपके फ़ोन में ये सेट नहीं हो रखा तो आपको इसको सेट कर देना है। ठीक है दोस्तों, तीसरा ऑप्शन उसके नीचे है बियरर। जी हाँ, बियरर पे आप जैसे ही टच करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, LTE, EHRPD और अनस्पेसिफाइड। तो आपको LTE पे सेट कर देना है। बस जैसे आप LTE पे सेट करेंगे तो आपको ऊपर तीन बंदी नज़र आ रही है, इस पर आप टच कर दीजिए और यहाँ पर आप इसको सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद आप बैक हो जाइए।
बैक होने पर जो नेटवर्क मोड है यहाँ पर आप इसे टच कीजिए। नेटवर्क मोड पे ये अगर आपके फ़ोन में LTE लिखा हुआ आता है तो आप सिर्फ LTE पे सेट कर दीजिए, अगर नहीं तो ये LTE WCDMA लिखा हुआ आ रहा है, आपको इस पर टच करना है। ये पहले ऑप्शन पे नेटवर्क मोड में जैसे आप इस पर टच करेंगे, इस सेव कर दीजिए, आपके फ़ोन की जो स्पीड होगी वो पहले के मुकाबले बढ़ जाएगी। तो दोस्तों इन दोनों ही तरीकों को आप इस्तेमाल करके देखिए और कई फ़ोन में इस तरह की सेटिंग्स हैं, कई में नहीं है, तो आप अपने फ़ोन के हिसाब से उस सेटिंग्स को कर सकते हैं। और अगर कुछ समझ में नहीं आता तो आप हमसे पूछ भी सकते हैं। और Jio की जो स्पीड होती है वो मोबाइल नेटवर्क के अकॉर्डिंग होती है। अगर आपके एरिया में अगर नेटवर्क कम रहेगा तो आपकी स्पीड भी कम ही रहेगी दोस्तों। तो अगर आपके इस एरिया में नेटवर्क पूरे आ रहे हैं तो आप पूरी स्पीड का फ़ायदा उठा सकते हैं।
तो दोस्तों ये थी एक जानकारी कि किस तरह से आप अपने Jio की speed को बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए लाल निशान के ऊपर टच करके, और उसके बाद घंटे के निशान पर ज़रूर टच कीजिए दोस्तों, ताकि आपको हमारी नई नई वीडियो नई नई जानकारी लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।